Hello guys, you are watching my channel, My English Magazine. Today I explain to you about the political science chapter, judiciary, नियाए पालिका. नियाए पालिका सरकार का महत्पून तीसरा अंग है, जिसे विबिन वेक्तियों या निजी संस्ताओं ने आपसी विवादों को हल करने वाले पंच के रूप में देखा जाता है. कि कानून के शासन की रक्षा और कानून की सर्वोचिता को सुनिशित करे. इसके लिए ये ज़रूरी है कि नियाए पालिका किसी भी राज नितिक दबाव से मुक्त होकर स्वतंत्र नेने ले सके. नियाए पालिका देश के समिधान, लोकतांत्रिक प्रमपरा और जनता के प्रती ज्वाब दे है. विदाईका और कारे पालिका नियाए पालिका के कारियों में किसी प्रकार की बादा ना पहुंचाए और नियाए पालिका ठीक प्रकार से कारे कर सके. न्यायदीश बिना भय या बेदबाव के अपना कार्य कर सके न्यायपालिका की स्थापना भारत सरका अधिनियम 1935 के तहट संगिय न्यायले की स्थापना का प्रावदान किया गया है जिसके तहट भारत में संगिय न्यायले की स्थापना 1 अक्टूबर 1937 को दी गई इसके प्रतम मुख्य न्यायदीश सर मौरिस गवेर थे भारत की अजादी के बाद उच्चितम न्यायले का उधागाटन 28 जन्वरी 1950 को दिल्ली में किया गया न्यायपालिका की पिरामिर रूपी सरंचना न्यायपालिका की स्थांतरता न्यायपालिका की स्थांतरता का अर्थ है कि सरकार के अन्य दो अंग विदाईका और कारेपालिका न्यायपालिका के कारियों में हस्तक शेप करके उनके कारियों में किसी भी प्रकार की भादा ना पहुंचाए तांकि वे अपना कारिय सही ढंग से करे और निश्पक्ष रूप से न्याय कर सके संगहतमत सरकार में संग और राज्यों के मद्य विवात के समाधन और संविदान की सर्वुच्चता बनाए रखने का दायतव न्याय पालिका पर ही होता है इसके साथ साथ उस पर मूल अधिकारों के सरंख्शन का भी दायतव होता है इसके लिए न्याय पालिका का सुतन्थ्र एवं निश्पक्ष होना अती अवश्यक है सर्वुच्च न्याय पालिका का गटन सर्वोच न्यायले के गठन के बारे में प्रावधान समीदान के अनुसार 151 में दिया गया है अनुचेद 124, एक के तहट मूल सम्विदान में सर्वोच न्यायले के न्यायदीशों की संख्या एक मुख्य न्यायदीश तथा साथ अन्य न्यायदीशों को मिलाकर कुल आठ रखी गई सर्वोच न्यायले के न्यायदीशों की संख्या शेत्र अधिकार न्यायदीशों के वेतन एवं शर्ते निश्यत करने का अधिकार संसत को दिया गया है इस शक्ति का प्रियोग कर संसत ने समय समय पर न्याय दिशों की संख्या में वृद्धी कर वर्तमान में सर्वोच न्यायले में कुल न्याय दिशों की संख्या 31 है न्याय दिश की रूप में निक्त होने के लिए व्यक्ति को वकालत का अनुभव या कनून का विशेश अग्य होना चाहिए इसका निशृत कारेकाल होता है ये सेवा निर्वित होने तक अपने पद पर बने रहते हैं विशेश स्तितियों में नियाएदीशों को हटाया जा सकता है नियाएपालिका, विधाय का या कारेपालिका पर वित्य रूप से निर्बर नहीं है नियाएदीश की नियुक्ति मंत्री मंडर, राज्य पाल, मुख्य मंत्री और भारत के मुख्य नियाएदीश ये सबी नियाएक नियुक्ति के प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं मुख्य नियाएदीश की नियुक्ति के संदर्ब में ये परंपरा भी है कि सरवोच न्यायले के सबसे वरीष्ट न्यायदीश को मुख्य न्यायदीश चुना जाता है किन्तु भारत में इस परंपरा को दो बार तोड़ा भी गया है सर्वोच नयायले और उच नयायले के अन्य नयायदीश की न्यूकती राष्टपती भारत के मुख्य नयायदीश की सलाह से करता है तांकि नयायले की स्वतंतरता वशक्ती संतूलन दोनों बने रहें सर्वोच नयायले के मुख्य नयायदीश की न्यूकती भारत के राष्टपती द्वारा किया जाता है सर्वोच नयायले के नयायदीश को पद से हटाने की प्रक्रिया महा प्योग द्वारा आयोगिता का अरोप लगने पर विशेश बहुमत से प्रस्तापारिक दोनों सद्रों में बहुमत के बाद उच नयायले का गठन सम्विदान के बाद छे अनुछेद 214 से 232 में राज्यों के उच नयायले के बारे में प्रावदान किया गया है उच नयायले राज्य का सबसे बड़ा नयायले होता है ओके गाइस थैंक यू गाइस यू वोचिंग माई चैनल माई इंगलिश मैगजिन on YouTube thank you thank you guys